वक्रतुन्दर महा काया सूर्यकोटि समाप्रभा निर्विध्नम कुरुमे देवा सर्वकारेशु सर्वदा आए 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 सर्वविध्नम उपशात्ये हे विखनेश्वरा हे काक्षरा गजाननेती मृत्युम जया हे बुध्धिनात भुवनपती दरपे मेरे आयो दरपे मेरे आयो आया तु आया देवराया विघनया तेरी मूरत की जोत करे बापो का अंतता नित्रा पक्ष्रिष्टी में मलंग तेरा भक्त ये शोध करे छाया जो है विख्री हुई धूप में आया तु आया अब नीश ओंकारा सारे रिभुओं पे तेरी जय तंकुष तेरा अंभित है व्याकुल है जोगी अपरीचित है अंत दर्शन सयाज वंचित ये रूप है गणेशा श्रि कैनि शादेवोן के देवा माचा कन्मधी बबब बब। मुंबाई में गनेश आगमन हर साल की तरह इस साल में मुंबाई में गनपती आगमन से भक्तों में हर्शोलाच छाया हुआ है जगह जगह पर गनपती जी के आगमन पर लोग ठोल ताशे एवं मंजीरे बजाते बड़ी ही शद्धा के साथ जुमते गाते उन्हें अपने अपने सारवाजनी क स्थानों पर स्थापीत करते हैं तो कोई घर में ही गनपती जी की प्रतिमा को स्थापित करते हैं मुममई में गनपती आगमन के दौरान ट्राफिक जाम भी जगर जगर पर दिखाई पड़ते हैं 25 तारीक यानि गनेश चतूर्थी के दिन गनेश भगवान विराजमान होते हैं और पूरे 11 दिनों यानि अनंत चतूर्थी तक भाव भक्ती से इनकी पूजा की जाती है लेकिन इन 11 दिनों में भगजन पूरे जोशोज एवं हर्शोला से उत्सव में बढ़ चल कर हिस्सा लेते हैं रात को अलग-अलग पंडालों की जाकियम सारसज्जा का आनंत भगजन उठाते हैं जगजगा पर भंडालों का भी सारवाजनिक आयजन किया जाता है रोशनी से सरावोर पूंबई में शायद ही कोई इस उत्सव में अच्छुता हो इस उत्सव में जाती भेट को न देखते हुए हर कोई बढ़ चल कर हिस्सा लेता है और अनंत चतूर्थी के दिन गणिजजी का विस्जजन किया जाता है इसके बाद वापस अगले साल वापस से वापस आने के जैगोश के साथ उन्हें किसी तालाब या समुदर में अंतिम बिदाई दी जाती है